नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन के अंदर। कल हमने Highway Engineering का डे वन यानी कि इंट्रोडक्शन वाला जो पोर्शन है वो कल हाईवे का हमने स्टार्ट कर दिया था, जिसके अंदर पहले बेसिक सिंबल्स के बारे में हमने जाना था और उसके बाद दोस्तों Geometric Design जो है इसके बारे में हमने जाना। Geometric Design होता क्या है, उसके लिए कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो उस Geometric Design को इंपैक्ट करेंगे, जिनमें पहला फैक्टर आया था कि रोड्स जो हैं इनके टाइप, इनके अंदर एज सच कुछ याद करने वाला नहीं था। उसके बाद टाइप ऑफ व्हीकल, जिस व्हीकल को कंसीडर करके रोड को डिजाइन किया जाएगा वो टाइप ऑफ व्हीकल, जिसके अंदर हमने बोला था उस व्हीकल का नाम देंगे हम डिजाइन व्हीकल। डिजाइन व्हीकल के अंदर आपको ये जो डेटा है थोड़ा सा एक बार इस पर नजर मारनी पड़ेगी, जब जब भी आप रिवाइज करेंगे तब तब। टोपोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टेबल आपको याद करना है कि किसी कंट्री के या किसी लैंडफॉर्म, किसी जगह की आप बात कर रहे हैं जहां का क्रॉस स्लोप अगर 0 से 10% है तो उस जगह को बोलेंगे प्लेन, 10 से 25 है तो रोलिंग बोलेंगे, 25 से 60 है तो माउंटेनियस और ग्रेटर देन 60 के अंदर स्टीप हम उसको बोलेंगे। उसके बाद ट्रैफिक कैपेसिटी को पैसेंजर कार यूनिट्स की टर्म्स में इसे गिना जाता है, ये हमने जाना था। उसके बाद अलग-अलग पीसीयूज जो हैं जो हमें याद करने हैं वो आपको देखने थे। उसके बाद थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम, इसके अकॉर्डिंग हम ट्रैफिक को डिजाइन करते हैं। 30वें नंबर का जो हाईएस्ट ट्रैफिक वॉल्यूम होता है उसके हिसाब से डिजाइन करते हैं। अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ कंजेशन पूछा जाता है आपसे तो 0.33% बताना है कि एक साल में ऐसे 29 घंटे होंगे जब आपको कंजेशन ऑब्जर्व होगा, जब आपको डिजाइन ट्रैफिक से ज्यादा ट्रैफिक मिलेगा। मतलब प्रोबेबिलिटी 29 आउट ऑफ 365 डेज या 29 आउट ऑफ 365 इंटू 24 आवर्स इंटू 100 कर देंगे तो 0.33% आ जाता है। डिजाइन स्पीड की हमने बात की थी कि रूलिंग स्पीड जो है एक्सप्रेस वेज के लिए 120, स्टेट और नेशनल हाईवेज के लिए 100 किलोमीटर पर आवर। कम से कम एक एक्सप्रेस वे को 100 किलोमीटर प्रति घंटा के लिए तो आप डिजाइन करेंगे ही करेंगे, और अगर नेशनल या स्टेट हाईवे की बात करें तो 80 के लिए आप करेंगे। आपका व्हील एक बार घूमता है तो वो 2 पाई आर या पाई डी डिस्टेंस कवर करता है, लेकिन अगर ऐसा हो रहा है कि एक बार घूम गया और पाई डी डिस्टेंस ट्रेवल नहीं किया उसने, इसका मतलब व्हील स्लिप कर रहा है। आपका व्हील अगर एक बार घूम गया पूरा, एक रेवोल्यूशन उसका कंप्लीट हो गया और उसने डिस्टेंस जो ट्रेवल कर लिया है वो पाई डी से ज्यादा कर लिया है, इसका मतलब वो स्किड कर रहा है व्हीकल। तो स्लिप और स्किड के बीच में अंतर आपको समझना है। जब भी आप किसी रोड के ऊपर जा रहे हैं आपने ब्रेक्स अप्लाई किए, जब आप किसी रोड पे जा रहे थे आपने ब्रेक्स अप्लाई किए, तो ब्रेक अप्लाई करने के कारण आपकी फॉरवर्ड डायरेक्शन में जो मूवमेंट थी उसकी रिटार्डेशन होनी शुरू हो जाएगी। मतलब फ्रिक्शन कौन सी डायरेक्शन में एक्ट करेगा, पीछे की डायरेक्शन में, जिसे हम बोलते हैं कि लेंथ की डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, जिसे हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडिनल लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन के नाम से हम उसे जानते हैं। यहीं पे अगर कोई टर्न आ जाता है, कोई कर्व आ जाता है, तो अगर किसी कर्व पर व्हीकल जा रहा है तो उसके ऊपर बाहर की डायरेक्शन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है, जो इस व्हीकल को, ये व्हीकल ऐसे जा रहा था तो इसे इस डायरेक्शन में खींचने की कोशिश करती है, लेकिन यहाँ पर फ्रिक्शन इसको अपोज करेगा, इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पी को फ्रिक्शन अपोज करेगा। तो ये वाला फ्रिक्शन कौन सा होता है, ये लेटरल फ्रिक्शन होता है। लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन की अगर हम बात करें तो इसकी वैल्यू 0.35 से 0.40 के बीच में होनी चाहिए। लेटरल फ्रिक्शन की अगर हम बात करें तो 0.15 होनी चाहिए। आगे अगर हम बढ़ते हैं तो सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर आता है अनइवननेस इंडेक्स, बम्प इंटीग्रेटर का इस्तेमाल इसके अंदर किया जाता है। उसके आगे अगर हम बढ़ें दोस्तों तो नेक्स्ट आज का जो हमारा session है डे टू, इसके अंदर क्या बातें हम पढ़ने वाले हैं। तो जो हाईवे के क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स हैं पहले उन्हें जानेंगे, फिर उसके बाद जो उसके ज्योमेट्रिक एस्पेक्ट्स हैं उन्हें हम जानेंगे। सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। कितना क्लास होना है हाईवे की सर? देखिए मेरे प्यारे दोस्त, कितनी क्लास होनी है, कितनी टाइमिंग्स, मतलब कितने घंटे की क्लास होगी, कितने नंबर ऑफ क्लासेस होंगी, क्या सैटरडे संडे क्लासेस होंगी या नहीं होंगी, ये ऐसे वाली चीज़ें हम बहुत पीछे छोड़ आए हैं ना। पहले कभी समय को देख करके हमने पढ़ाई की थी ना आगे करेंगे हम। जो भी पढ़ाई करेंगे वो ऑप्टिमम स्टडी होगी, बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड होगी, कम समय में ज़्यादा चीज़ें कैसे पढ़ सकते हैं इफेक्टिवली वैसे पढ़ेंगे, पहली चीज़ तो ये। दूसरा, नंबर ऑफ क्लासेस फिक्स करके कभी नहीं पढ़ेंगे, जितनी हमें ज़रूरत होगी उतना टाइम आराम से लेंगे हम, जिस जितने में हमें अच्छे से समझ आ जाए, सारी चीज़ें हमारी कवर हो जाए। एक्स्ट्रा टाइम ऑब्वियसली हम वेस्ट करेंगे नहीं, जहाँ पर ज़रूरत नहीं है वो टाइम भी नहीं वेस्ट करेंगे। तो इन चीज़ों में आप परेशान मत हो जाइए। और जो भी PDF जीवी है, PDF अपलोड हो जाएंगी ऐप के ऊपर और टेलीग्राम पर भी, दोनों जगह। टेलीग्राम Sandeep Jyani नाम से सर्च करेंगे वहाँ भी मिल जाएगा। ऐप अगर आप Sandeep Jyani CIVIL नाम से सर्च करेंगे तो ऐप के ऊपर भी PDFs हैं। जो कंक्रीट टेक्नोलॉजी की सारी PDFs ऑलरेडी अपलोडेड हैं दोनों जगह। हाईवे की कल की और आज की दोनों एक साथ अपलोड हो जाएगी, क्योंकि कल ज़्यादा कोई कंटेंट कवर हुआ नहीं था इसीलिए PDF अपलोड नहीं हुई थी, आज के साथ सारी अपलोड हो जाएगी। ऐप के ऊपर सुबह नौ बजे हमारा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का session चलता है, जो कि आज नौ से बारह ही चला था। तो डिपेंडिंग अपॉन वो टॉपिक कब तक कंप्लीट होता है, कब तक सबको समझ में आता है, सबके डाउट्स क्लियर हो जाते हैं, तब तक वो session चलेगा। उसके बाद उसका प्रैक्टिस session होता है। S F D B M D most probably कल खत्म हो जाएगा। अगर आप पढ़ना चाहते हैं आगे तो आप पढ़ सकते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल नए बैच में अभी सब्जेक्ट चल रहा है ऐप के ऊपर। Geometric Design एलिमेंट्स पे आ जाते हैं। Highway Engineering के अंदर हाईवे का ज्योमेट्रिक डिजाइन आप कर रहे हैं, जियोमिति बोलते हैं हिंदी के अंदर शायद ज्योमेट्री को।
तो क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स देखेंगे, हाईवे को क्रॉस सेक्शन के अंदर देख रहे हैं, फिर उसके बाद Sight distance के horizontal alignment, vertical alignment, intersection के एलिमेंट्स हम देखेंगे। क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट के अंदर हमें क्या-क्या नजर आएगा। पहला होता है कैरिज वे। अब अंतर समझना शुरू कर दीजिए एक आम इंसान और एक सिविल इंजीनियर के बीच में। कैरिज वे, जो पोर्शन रोड का, रोड का वो पोर्शन जिसके ऊपर एक्चुअल में व्हीकल्स चलते हैं उसे बोलते हैं हम कैरिज वे। तो ये जो आपको यहां पर ग्रे कलर का पोर्शन जो भी दिखाई दे रहा है that is carriage वे। अब कैरिज वे का अलग-अलग नाम हो सकता है, ये भी हमें अच्छे से पता होना चाहिए। अगर आप किसी रोड के ऊपर, किसी हाईवे के ऊपर अगर आप जा रहे हैं तो ये आपको रोड अगर दिखेगी तो आप क्या बोलेंगे कि इसमें एक लेन ये है, दूसरी लेन ये है, एक लेन ये है, दूसरी लेन ये है। तो ये दो लेन का हाईवे है, एक लेन दूसरी लेन, टू लेन का हाईवे है। और इसमें ट्रैफिक डिपेंड करता है, ये बताया जा सकता है कि सिर्फ वन वे है, मतलब दोनों लेन्स पे व्हीकल सिर्फ उस तरफ जाएंगे, या टू वे है कि इस तरफ से व्हीकल्स जाएंगे और इस तरफ से व्हीकल आएंगे। तो दो लेन्स हमें दिखाई दे रही है, इसीलिए टू लेन का हाईवे है। नीचे अगर आप देखेंगे तो एक लेन, दूसरी लेन, तीसरी लेन, चौथी लेन, चार लेन का हाईवे आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। तो फोर लेन हाईवे है और डिवाइडेड है ये, बीच में ट्रैफिक सेपरेटर या फिर मीडियन आपको यहां पर दिखाई देती है। Traffic separator, median with green area यहां पर आपको दिखाई दे रहा है। तो फोर लेन का हाईवे है, डिवाइडेड हाईवे है, दो लेन जाने के लिए, दो लेन आने के लिए यहां पर आपको दिखाई देती हैं। तो इसके अंदर कैरिज वे आपका डिवाइडेड है, एक आधा इस तरफ है, एक इस तरफ है। उसके बाद अगर हम बात करें तो कैरिज वे के साइड में वो पोर्शन रोड का जो एक्स्ट्रा पोर्शन दे रखा है, it is not meant to actual drive the vehicle on this portion. ये किस लिए बनाया गया है? It is constructed just for the purpose of halting, या व्हीकल को अगर आपको रोकना है, साइड में अगर कोई ब्रेक लेना है, पार्क करना है, तो उस पर्पस के लिए इस पोर्शन का इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट पोर्शन जिसे ट्रैफिक सेपरेटर भी बोलते हैं, मीडियन भी बोलते हैं, तो वो आपको यहां पर ये दिखाई दे रहा है, मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर आपको यहां दिखाई दे रहा है। ये लेन्स जो है ना, इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे गोइंग फॉरवर्ड। आगे एक चैप्टर आएगा जिसके अंदर लेन्स पढ़ेंगे हम, या ट्रैफिक इंजीनियरिंग के साथ उसको पढ़ेंगे, जिसके अंदर मोस्ट, वो ज्यादातर टॉपिक जो है वो ट्रैफिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड ही आता है। अलग-अलग टाइप की लेन्स होती हैं, आपको अलग-अलग जगह दिखती हैं। जैसे अगर ये लेन्स ऐसे डैश डैश फॉर्म के अंदर दी हुई है, गैप दिख रहा है ना आपको इनके अंदर, तो अगर इस तरीके से है, इसका मतलब ऐसी लेन आपको ये बताती है कि आप इस लेन से इसमें आ सकते हो। ये लेन सेपरेटिंग लाइन है, ये बताती है कि इस लेन से इसमें जा सकते हो, इससे इसके अंदर जा सकते हो, ठीक है। अगर ये लाइन सॉलिड होती, अगर ये एक सॉलिड लाइन होती, जैसी सॉलिड लाइंस आपको यहां दिखाई दे रही हैं, तो सॉलिड लाइंस ये डिपिक्ट करती हैं कि इस लाइन को क्रॉस ना करें।
इस लाइन को क्रॉस ना करें, ये आपको डिपिक्ट करती है। अगर येलो कलर की लाइंस आ जाती हैं, येलो कलर की डैश वाली लाइंस आ जाती हैं जैसी आपको यहाँ पर इसके अंदर दिखाई दे रही हैं। वैसे तो एयर फील्ड्स के अंदर ज्यादातर येलो कलर यूज किया जाता है, लेकिन अगर कहीं येलो कलर का दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब ये है कि आप तभी क्रॉस करें जब बहुत ही ज्यादा जरूरी है, वरना अपनी लेन के अंदर ही चलें। और अगर सॉलिड येलो हो जाए, इसका मतलब अब आप इस लेन को इस लेन से क्रॉस मत करिएगा, चेंज मत करना आप लेन। ये सॉलिड जो येलो लाइंस हैं कहां पर दिखाई देती हैं आपको? क्राउडेड एरियाज, जो आर्टीरियल रोड्स होती है ना, जैसे दिल्ली के अंदर अगर आप कहीं पे जाएंगे तो आपको दिखाई देगा बहुत सारी ऐसी रोड है, अब उसकी विड्थ ही इतनी ऑलरेडी रिस्ट्रिक्टेड है कि आप उसके बीच में अगर मीडियन भी बना देंगे तो वो सड़क की विड्थ ट्रैफिक को प्रॉपरली एक्यूमुलेट नहीं कर पाएगी, तो वहां पर मीडियन बना पाना और मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए वहां पे क्या करते हैं, एक सॉलिड येलो लाइन ड्रॉ कर देते हैं। अब वो सॉलिड येलो लाइन ये ड्रॉ ये बता रही है कि आप उसको क्रॉस नहीं करेंगे, उस तरफ नहीं जाएंगे, उस येलो लाइन के इस तरफ ही रहेंगे। अगर व्हाइट है तो व्हाइट ये है कि अगर बहुत ही इमरजेंसी सिचुएशन है तो उसको क्रॉस कर लीजिए, अदरवाइज इस तरफ ही आप रहिएगा वहां। तो इनको भी आगे हम पढ़ेंगे जैसे जैसे हमारा ट्रैफिक इंजीनियरिंग वाला वो चैप्टर आएगा। फिलहाल बात कर रहे हैं क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स की, कि अगर एक हाईवे को हम इस तरीके से ऐसे काटें, उसका क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, इसको ऐसे कट कर दें, तो क्या-क्या चीजें हमें इसके पूरे क्रॉस सेक्शन के अंदर दिखाई देंगी। जिनमें से पहला हमने देखा कि हमें ये कैरिज वे दिखेगा, दूसरा हमने देखा कि ये ट्रैफिक सेपरेटर या मीडियन हमें यहां पर दिखाई देगा, और क्या-क्या क्रॉस सेक्शन में दिखाई देगा, ये गार्ड रेल्स दिख रही हैं यहां पे आपको, गार्ड रेल्स प्रोवाइड कर रहे हैं। अब गार्ड रेल्स ऐसा क्या सड़क को प्रोटेक्ट करना है, कोई चुरा के थोड़ी ना ले जाएगा कि गार्ड करने की जरूरत है। जरूरत है क्योंकि अगर ये गार्ड रेल्स नहीं प्रोवाइड करेंगे तो एनिमल्स जो हैं इधर से जो दौड़ते हुए आएंगे एकदम से हाईवे के ऊपर आ सकते हैं, तो सेफ्टी सिक्योरिटी के पर्पज से ये किया जा सकता है। कई बार क्या होता है कि अगर ये मीडियन सेपरेटर या ट्रैफिक सेपरेटर इतना ऊंचा नहीं है तो लोग जो है व्हीकल को ही इसके ऊपर से घुमा देते हैं, यू टर्न ले लेते हैं एकदम से। तो यहां से कोई व्हीकल गया, उसने एकदम रोड क्रॉस की, या तो वो रोड क्रॉस कर रहा था यहां से, या उसने यू टर्न ले लिया, तो इधर से आने वाले व्हीकल्स के लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो गार्ड रेल्स प्रोवाइड करना जरूरी हो जाता है। ब्रिजेस के ऊपर या ओवर ब्रिजेस जो होते हैं, एलिवेटेड रोड जो होती हैं, उनके ऊपर भी आपको गार्ड रेल्स या फिर जो बाउंड्रीज हैं वो देखने को मिलती हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें तो कर्व होता है। कर्व आप घर के अंदर भी जो इंटरलॉक्स लगवाते हैं ना, जैसा यहाँ पे दिखाया हुआ है कि ये इंटरलॉकिंग हो रखी है, तो घर में भी आप कर्व्स बना देते हैं। ये कर्व बनाया हुआ है, एक रेज्ड बॉर्डर होती है कि इधर कोई वेजिटेशन, कोई पौधे लगा रखे हैं आपने, इसको इससे सेपरेट करने के लिए आपने यहाँ पर एक रेज्ड उठा हुआ पोर्शन बना दिया, इसको बोलते हैं कर्व। जो यहाँ पर पत्थर लगे हुए होते हैं उनको बोलते हैं कर्व स्टोन। तो कभी भी आप घर के अंदर इंटरलॉकिंग करवाएंगे, ये इंटरलॉक वाले जो आप टाइल्स लेकर के आएंगे तो वो आपको बोलते हैं कि आपको कर्ब स्टोन भी चाहिए क्या, कर्ब भी अगर कहीं पर कोई बॉर्डर बनानी है, बाउंड्रीज बनानी है तो उसके लिए तो कर्ब इसको बोलते हैं। अब रोड के किनारे पर कर्ब जो है वो क्या-क्या पर्पज सॉल्व कर सकते हैं। रोड के बीच, बीच में जो खाली जगह होती है, जो ग्रीन एरिया होता है, उसे बोलते हैं आइलैंड, ट्रैफिक आइलैंड। उसके भी अलग-अलग पर्पजेज होते हैं। ट्रैफिक को सेपरेट करने का आइलैंड हो सकता है, चैनलाइज करने का आइलैंड हो सकता है, रोटरी आइलैंड हो सकता है, जो कि पर्पस सर्व करता है कि मल्टीपल रोड्स एक जगह आकर के अगर मिल रही हैं तो कैसे ट्रैफिक को अलग-अलग रोड्स तक भेजा जाए, चैनलाइज किया जाए। तो इनके बीच में भी यहां पर ये कर्ब यूज किया जा सकता है। फुटपाथ और रोड के बीच में भी कर्ब यूज किया जा सकता है। जहां पर भी आपको बॉर्डर प्रोवाइड करनी है, एक एज प्रोवाइड करनी है आपको, वहां पे कर्ब का यूज किया जा सकता है। कैरिज वे, एक एक करके सारी टर्म्स जो हैं उनको और देखते हैं फर्दर। कैरिज वे की अगर हम बात करें तो आपको ये सारा का सारा डेटा याद रखना होगा। सिंगल लेन, एक लेन वाला कैरिज वे जैसा विलेज रोड में देखने को मिलता है, तो 3.75 मीटर उसकी विड्थ होती है, 3.75 मीटर उसकी विड्थ होती है। अगर दो लेन वाला है जिसमें कोई कर्ब नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं आप आसपास, तो उसका 7 मीटर। अगर आपने कर्ब प्रोवाइड कर दिया, इस तरीके से रेज किया हुआ कर्ब अगर आप प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उस केस में 7.5 मीटर हो जाता है। मल्टीपल लेन्स अगर आप यूज कर रहे हैं, जैसे इस केस में आप देख सकते हैं एक लेन, दो लेन, ऐसा भी हो सकता है कि इस तरफ तीन लेन होती, इस तरफ तीन लेन होती, तो 6 लेन वाला हाईवे आपके पास अगर होता तो उस केस में हर लेन के लिए आप यूज करेंगे 3.5 मीटर। अगर इंटरमीडिएट मल्टीपल लेन्स नहीं यूज कर सकते हैं और सिंगल से भी ज्यादा यूज करना है आपको, जैसे कुछ अर्बन एरियाज के केस में हो सकता है, तो वहां इंटरमीडिएट लेन्स यूज कर लेते हैं, उनके लिए 5.5 मीटर विड्थ होती है। तो single, dual lane with no curve, with raised curve, उसके बाद आपके पास मल्टीपल लेन और इंटरमीडिएट। ये आपसे एग्जाम में पूछा गया है, ये आपसे एग्जाम में पूछा गया है बहुत ही बार, और कहीं ना कहीं क्वेश्चंस में भी इसका इस्तेमाल होता है। शोल्डर की अगर हम बात करें तो रोड के बियॉन्ड ये जो पोर्शन छोड़ दिया जाता है, आपको भी पता है कि एक चलते हुए एक बिजी हाईवे के ऊपर अगर किसी व्हीकल को हॉल्ट करना पड़ जाए, रुकना पड़ जाए, तो उसको चाहिए होगी कुछ जगह एक्यूमुलेट करने के लिए, तो उसके लिए शोल्डर चाहिए होगा। डिजायरेबल जो हम चाहते हैं वो तो होना चाहिए 4.5 मीटर की, ये जगह कम से कम 4.5 मीटर हो, इतना स्पेस वहां हमारे पास अवेलेबल हो, लेकिन इतना ना हो तो कम से कम 2.5 मीटर तो हो। जितना आईआरसी रिकमेंड करता है कि एक व्हीकल की मैक्सिमम विड्थ हो सकती है, उतना तो जगह दीजिए वहां पर रोकने के लिए उसको, तो मिनिमम 2.5 मीटर हम कंसीडर करते हैं। कर्व्स की अगर हम बात करें तो ये बाउंड्री है, रेज्ड एज है यहां पर जो प्रोवाइड किया गया। मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर जो है ये हम चाहेंगे कि कम से कम 5 मीटर का हो, लेकिन वो तब कर पाएंगे ना जब हमारे पास रोड के लिए जो रोड राइट ऑफ वे है, रोड का टोटल विड्थ जो है, जो हमारे पास सरकारी जगह अवेलेबल है रोड को बनाने के लिए, वो सफिशिएंट है तभी तो पाँच पाँच मीटर के मीडियन प्रोवाइड कर पाएंगे। अगर वो सफिशिएंट नहीं है तो उस केस में उसे तीन मीटर तक किया जा सकता है। जहां पे ब्रिज होंगे, अब ब्रिज को बनाने के लिए बहुत ज्यादा खर्च आता है, कई करोड़ रुपए लगते हैं, सौ करोड़ के लगभग लग जाते हैं एक ब्रिज को कंस्ट्रक्ट करने में। तो उस केस में क्या होगा, अगर हम वहां इतने बड़े बड़े मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर दे देंगे तो वो वेस्ट ऑफ मनी है हमारा। इसके बजाय हम उस विड्थ ऑफ रोड को यूज करें व्हीकल्स को एक साइड से दूसरी साइड पहुंचाने में। तो ब्रिजेस के केस में 1.2 से 1.5 मीटर तक मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर जो है वो हो सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़े अगर हम, ट्रांजिशन इन मीडियन, मीडियन के अंदर अगर ट्रांजिशन आ रहा है, मीडियन में ट्रांजिशन आने का मतलब कि अगर आपको कहीं ना कहीं आपको यू टर्न लेना होगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, गैप इन मीडियन बोलते हैं हिंदी में, या फिर हमारे लोकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं कि डिवाइडर में कट जो है वो बहुत दूर पे आएगा। आप किसी हाईवे पे चढ़ गए, एक्सप्रेस वे पे चढ़ गए, तो आप क्या बोलते हो कि अब तो भाई पंद्रह बीस किलोमीटर कोई कट नहीं आएगा डिवाइडर में, तो कट कह दीजिए या गैप इन मीडियन कह दीजिए। तो वो गैप इन मीडियन जो आपके पास है उसके लिए ट्रांजिशन की अगर हम बात करें कि ये कैसे ट्रांजिशन करता हुआ जाएगा, तो उसकी बात करें तो ये वन इन फिफ्टीन से लेकर के ये वन इन ट्वेंटी तक ट्रांजिशन जो है इसके अंदर होगा। ऐसा नहीं है कि एकदम से सीधा सीधा शार्प जो है वो आपको ऐसी शेप दे दी इसकी, ऐसा कभी नहीं देखने को मिलता आपको। जहां पर भी मीडियन के अंदर ट्रांजिशन आएगा वो कुछ इस तरीके से होगा, ताकि आप अपने व्हीकल को यहां पर ला करके इस साइड रोड को क्रॉस करना है, या फिर इसके अंदर अगर हम देखें तो कुछ इस शेप में आपको ये दिखेगा यहाँ पर। सिमिलरली उस तरफ से जो आने वाले व्हीकल है उनको अगर यू टर्न लेकर के जाना है तो उनके लिए भी कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं रोड मार्जिन्स के ऊपर। रोड मार्जिन्स वो अलग-अलग मार्जिन्स हैं जो ये इंश्योर करवाती हैं कि बिल्डिंग एक्टिविटीज या फिर beyond the land of road जो एक्टिविटीज हो रही हैं उनको कहां तक रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाए। जो, जो भी कोई जगह होती है, जैसे आपने ये अक्सर सुना होगा आपके शहर आपके गांव के आसपास कोई भी रोड कोई भी नया प्रोजेक्ट जैसे ही आने वाला होता है उसकी न्यूज़ आती है तो वैसे ही क्या होता है उस पर्टिकुलर एरिया की जो लैंड्स होती हैं वो महंगी हो जाती हैं, रेट बढ़ जाते हैं वहाँ पे। लोग कहते हैं यहाँ से तो हाईवे निकलने वाला है, यहाँ से तो रिंग रोड निकलने वाली है, तो यहाँ पर ज़बरदस्त एप्रिसिएशन मिलेगा लैंड का आपको, आप खरीद लीजिए जल्दी से। तो फिर लोग क्या करते हैं, पहले से ही वहां पर कंस्ट्रक्शन करना शुरू कर देते हैं, या फिर रोड जब बन रही है या बन चुकी है उसके बाद रोड के किनारे किनारे खूब सारा कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। कमर्शियल प्लेसेस जो लैंड होती है भले ही एग्रीकल्चरल थी उसको कमर्शियल करवा लेते हैं, कन्वर्ट करवा लेते हैं, फिर उसके बाद उसके ऊपर शॉप्स मॉल्स बनाने हैं तो वो, या फिर जो भी रेस्टोरेंट्स ढाबे ये सब खुलने शुरू हो जाते हैं। तो वो सारी एक्टिविटीज़ जो भी ये एक्टिविटीज हो रही हैं वो एक्टिविटीज हमारे रोड के पर्पस को, हमारे रोड का जो फ्लो है उसको इम्पैक्ट ना करे, उसको हार्म ना करे, इसके लिए हम कुछ सर्टेन मार्जिन ले लेते हैं जिनके अंदर आती हैं road margins. The portion of road beyond the carriage way and on the roadway can be generally called as road margin. ये कैरिज वे के बियॉन्ड, कैरिज वे के पार जो हमने यहाँ पर पोर्शन रखा हुआ है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये रोड मार्जिन आ जाता है। इस रोड मार्जिन के अंदर क्या क्या चीजें आ जाएंगी कि जो आपने यहाँ पर जो सॉइल थी यहाँ की या सबग्रेड था, कुछ ग्राउंड लेवल से तो रोड को ऊपर ही बनाया हमने, तो ये सबग्रेड यहाँ पर क्योंकि ऊंचा रख रखा था आपने, ये शोल्डर्स प्रोवाइड किए, इतना कैरिज वे था, फिर शोल्डर्स प्रोवाइड किए, फिर थोड़ा स्लोप प्रोवाइड किया। अब बारिश का पानी जो रोड के ऊपर गिर रहा होगा वो रोड के अलोंग भी चलता है और साइडवेज डायरेक्शन में भी चलता है। तो आप यहाँ से पानी फ्लो करके आएगा, यहाँ पर ड्रेन्स दी जाएंगी लॉन्गिट्यूडिनल, मतलब रोड के पैरेलल जो ड्रेन्स चलती हैं वो आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। सड़क के किनारे किनारे आप देखेंगे अगर तो ड्रेन्स दिखती हैं आपको, नाली होती है पानी जिससे बह करके जाता है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि इतनी लंबे स्ट्रेच पे रोड के ऊपर अगर बारिश का पानी गिरेगा और अच्छे खासे एरिया पे गिरेगा तो उसको फ्लो करवाना होगा कि वो सड़क पर जमा ना हो जाए, इसका हमें ध्यान रखना होगा। ये आपको तभी रियलाइज होगा जब एक्चुअल में किसी रोड के ऊपर पानी इकट्ठा हुआ आप देखेंगे, तब आपको रियलाइज होगा कि हाँ यार इसके आसपास ड्रेन्स भी हैं जो ब्लॉक हो रखी हैं, जो कि अभी सर्विसेबल होनी चाहिए थी, ताकि बारिश का पानी जैसे ही रोड पे गिरे वो साइडवेज डायरेक्शन में जाए, ड्रेन में चला जाए और ड्रेन में आगे बहता हुआ चला जाए। इसीलिए आप देखेंगे, देखेंगे तो नहीं लेकिन अब से शायद ध्यान दे लें आप इस चीज के ऊपर कि अगर रोड को आप थोड़ा सा इमेजिन करके देखेंगे थ्री डी में तो वो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगी। कैसे? कुछ ना कुछ उसके अंदर स्लोप होगा, सर्टेन अमाउंट ऑफ स्लोप होगा। हमेशा ऐसा भी जरूरी नहीं है कि वो स्लोप ऐसे इंक्रीज ही करता चला जाएगा, लेकिन ओवर the time जहां जहां पानी ड्रेन करवाना है हमें उसके अकॉर्डिंग स्लोप जरूर होगा। अब ये रोड के ऊपर, और अब यहां पे भी अगर देखेंगे तो ये वाला पोर्शन रोड का बीच से उठा हुआ होगा जिसको कैम्बर बोलते हैं। ये रोड का पोर्शन बीच से भी उठा हुआ होगा जिसको कैम्बर बोलते हैं। अब बारिश का पानी आया, वो बारिश का पानी इस पे गिरेगा तो कुछ इस तरफ फ्लो कर जाएगा, कुछ उस तरफ फ्लो कर जाएगा। अब इस रोड के पैरेलली हमने ड्रेन बना रखी है। अब इस ड्रेन के अंदर जब वो पानी जाएगा, जब इस ड्रेन के अंदर वो पानी जाएगा तो अब उस पानी को बहने के लिए स्लोप तो चाहिए ना, उस पानी को बहने के लिए स्लोप तो चाहिए ना, इसीलिए इस रोड को लेंथ की डायरेक्शन में भी कुछ स्लोप दिया जाता है जिससे कि इस ड्रेन को भी स्लोप मिले, या ड्रेन को स्लोप दे दिया जाता है जिससे कि इस ड्रेन में जो भी पानी आएगा वो बह करके चला जाए, and at certain intervals boring करके या फिर जहां से भी हम इस वाटर को बाहर निकालना है या फिर डंप करना है वो किया जा सके। तो ये ड्रेन्स आ जाएंगी, ड्रेन्स का भी इंपॉर्टेंस है हमारे हाईवे के अंदर। उसके बाद बाउंड्री आ जाती है रोड की, फिर आती है बिल्डिंग लाइंस, कंट्रोल लाइंस, जो कि ये इंश्योर करवाती हैं कि इस इन लाइंस के बियॉन्ड कोई भी कमर्शियल पर्पस से या रेजिडेंशियल पर्पस से किसी भी तरीके से इसके अंदर रोड के एरिया के अंदर रोड का राइट ऑफ वे जिसको हम बोलते हैं, टोटल लैंड जो होती है राइट ऑफ वे जो सारी एक्वायर की जाती हैं, इनके अंदर उनका कोई इंटरफेरेंस ना हो। यहाँ पर कोई भी एक्टिविटी, कोई भी बिल्डिंग एक्टिविटी, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, किसी भी प्रकार की एक्टिविटी जो है वो इसके बियॉन्ड परमिट नहीं की जाएगी। आप कभी भी देख लीजिएगा, जो भी होटल्स होते हैं, रेस्टोरेंट्स होते हैं, ढाबे होते हैं, जब भी आप किसी रोड पे, किसी हाईवे पे लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं या अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि वो जो मेन बिल्डिंग है वो आपको कभी भी रोड के किनारे नहीं दिखेगी, वो आपको रोड से सर्टेन डिस्टेंस दूर ही जाकर के दिखेगी, ताकि उस बिल्डिंग की एक्टिविटीज इन्फ्लुएंस ना करे हमारे रोड के फ्लो को, तो इसीलिए उन्हें दूर रखा जाता है। राइट ऑफ वे क्या है? राइट ऑफ वे वो एंटायर लैंड है जो एक्वायर की जाती है इस रोड के लिए, वो एंटायर लैंड है जो सरकारी जगह है जो एक्वायर की गई है उस पर्टिकुलर रोड प्रोजेक्ट के लिए, तो वो आपकी आती है राइट ऑफ वे। अब राइट ऑफ वे आ गया, राइट ऑफ वे के बियॉन्ड यहां पर कुछ डिस्टेंस आएगा, सेटबैक डिस्टेंस आ गया, जिसके बियॉन्ड बिल्डिंग्स जो हैं वो होंगी या उनकी एक्टिविटीज जो हैं वो उससे उस तरफ ही रहने वाली है यहाँ पर। नेक्स्ट आते हैं हम क्रॉस स्लोप या फिर कैम्बर के ऊपर। कैम्बर का पर्पस क्या है? अगर आप रोड के क्रॉस सेक्शन को देखेंगे तो रोड आपको या तो ऐसी दिखेगी या फिर क्रॉस सेक्शन में, मतलब रोड को अगर ऐसे कट करके देख रहे हैं आप, इनको अगर आप देखेंगे तो ये रोड आपको दिखाई देगी जो वो कुछ इस प्रकार की दिखाई देगी, ताकि बारिश का पानी जब इसके ऊपर गिरे तो वो कुछ इस तरफ फ्लो कर जाए, कुछ इस तरफ फ्लो कर जाए। अब सर यहाँ पे जो फ्लो कर जाएगा वो कैसे फ्लो करेगा? तो या तो इसके लिए कोई प्रोविजन रखेंगे कि यहाँ पे भी हम ड्रेन प्रोवाइड कर रहे हैं, या फिर इस पूरे रोड का ही स्लोप आप दे देंगे एक तरफ कि पूरे बारिश का पानी इस तरफ चला जाए, इस तरफ वाले कैरिजवे का इस तरफ चला जाए। कहीं कोई ऐसी सिचुएशन अगर बन भी रही है जहां पर पानी को क्रॉस करवाना है तो इस मीडियन के बीच से भी आप वाटर को यहां से फ्लो करवा सकते हैं, क्रॉस उसको करवा सकते हैं, उसके लिए भी प्रोविजन रखा जाएगा। तो ये आ जाता है कैम्बर। कैम्बर का पर्पस है कि जो भी बारिश का पानी आकर के अगर गिरे तो वो साइडवेज डायरेक्शन के अंदर फ्लो कर जाए, ये कैम्बर का पर्पस है। कैम्बर तो ओवरऑल इसको बोल दिया कि रोड को बीच से उठा दिया गया है, कुछ स्लोप प्रोवाइड कर दिया गया है लेटरल डायरेक्शन में। क्राउन किसको बोलते हैं? इसका जो टॉप मोस्ट पोर्शन है, रोड का जो टॉप मोस्ट पोर्शन है उसको क्राउन कहा जाता है यहां पर। अब किस प्रकार का पेवमेंट है, बिटुमिन वाला है, कच्चा रोड है, या फिर वहां पर कंक्रीट वाला पेवमेंट है, बारिश कितनी होती है उस जगह पर, मॉडरेट होती है या बहुत हाई होती है, उसके अकॉर्डिंग कैम्बर प्रोवाइड किया जाता है। ऑब्जेक्टिव में यही सवाल पूछता है कि अगर बहुत ज्यादा भारी वर्षा होती है किसी एरिया के अंदर, हैवी रेन अगर होती है और वहां पर कंक्रीट या बिटुमिनस पेवमेंट अगर है तो उसका कैम्बर जो है वो कितना होगा। तो हैवी के केस में टू परसेंट तक, अगर लाइट रेन है तो वन पॉइंट सेवन परसेंट वाला भी चल जाएगा। अगर थिन बिटुमिनस सरफेस है तो टू पॉइंट फाइव परसेंट, ग्रेवल या वाटर बाउंड मैकेडम वाटर बाउंड, बाउंड मैकेडम क्या होता है? वाटर बाउंड मैकेडम के अंदर क्या होता है, एग्रीगेट्स होंगे, स्टोन्स होंगे, उनके बीच में स्टोन डस्ट होगा, या फिर ये कह लीजिए कि छोटे पार्टिकल्स होंगे। तो बड़े-बड़े पार्टिकल्स, उसके बीच में छोटे पार्टिकल या उनके बीच में फाइन सैंड या इस तरीके का प्रोपोर्शन होगा, बहुत ही फाइन पार्टिकल्स होंगे। अब इनको क्या किया, पानी ऐड करके पानी के साथ फिर उसके बाद जोर से इनको कंप्रेस कर दिया, कंसोलिडेट कर दिया, हैवी लोड्स इनके ऊपर लगा दिए, जिससे हम इसको बोल देते हैं कि ये मैकेडम बन गया, वाटर बाउंड मैकेडम। लेकिन उस मैकेडम में दिक्कत ये आती है कि जैसे ही बारिश का पानी अगर आएगा तो वो फिर से कीचड़ जैसा हो जाएगा वहां पर, इसके बीच की ये जो डर्ट है या जो फाइन वाली सॉइल थी ये वापस ऊपर निकल करके आ जाएगी। जब टायर्स चलेंगे तो यहाँ पर उसकी चर्निंग करवा देंगे। चर्निंग करवाने का मतलब क्या होता है, जैसे दूध होता है, दूध को जब आप जमा देते हैं फिर नेक्स्ट डे वो दही बन जाता है, तो आप दही की चर्निंग करते हैं जिससे बटर मिल्क छाछ बनती है या बटर जो है वो निकलता है, मक्खन निकलता है, छाछ बनती है उससे, तो आप उसकी चर्निंग कराते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर इसकी चर्निंग हो जाती है कि ये जो पार्टिकल्स बीच में आए थे इसके साथ साथ पानी आ गया, अब उसकी चर्निंग करवा देता है। व्हील्स जो हैं घूमते रहेंगे, वो पार्टिकल्स को और छोटा भी कर देंगे, तो उससे वहां पर मड वाली सी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। वो वाटर बाउंड मैकेडम होता है। उसके लिए और ज़्यादा स्लोप चाहिए हमें ताकि वहां पानी न ठहरे, तो वो तीन परसेंट तक होता है हैवी रेन के केस में, two point five percent light rain के केस में होता है। अगर बिल्कुल अर्दन रोड है, मिट्टी से बनी हुई रोड है, तो उस पर थोड़ा और ज़्यादा स्लोप हमें चाहिए होगा, वो चार परसेंट तीन परसेंट कंसीडर करते हैं। कैम्बर की अगर हम बात करें तो अलग अलग शेप का ये हो सकता है, स्ट्रेट कैम्बर हो सकता है या फिर पैराबॉलिक हो सकता है। इनमें थोड़ा ये ऑपोजिट है। अगर स्ट्रेट कैम्बर की हम बात करें तो वो आपको कंक्रीट या सीसी रोड्स जिनको हम बोलते हैं उनमें देखने को मिलेगा। पैराबॉलिक कैम्बर जो आपका होता है वो हमें देखने को मिलेगा बिटुमिनस के अंदर, वो बिटुमिनस में हमें देखने को मिलता है। चलें आगे, अब आती है बात, ये तो हो गए क्रॉस सेक्शन के कंसीडरेशन। वापस चलें अगर तो Geometric Design पढ़ रहे थे, कल हमने पढ़ा था Geometric Design को कौन कौन से फैक्टर इंपैक्ट करते हैं। आज पढ़ रहे हैं कि क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स क्या हैं, पढ़ लिया हमने। अब Sight distance considerations कौन कौन से हैं, साइट में देखने में जो आते हैं, देखने वाली सारी चीजें हम भी हमें ऑब्जर्व करनी है। Sight distance consideration के अंदर पहला कंसीडरेशन जो आता है वो हमारा आता है सेफ स्टॉपिंग Sight distance. कितना रोड का लेंथ हमेशा हमें दिखता रहे। जब भी हम किसी हाईवे को यूज कर रहे हैं तो रोड कुछ इस प्रकार से डिजाइन की जाए कि हमें हमेशा रोड की इतनी लेंथ तो दिखती रहे कि जब अगर कोई ऑब्स्टेकल, कोई रुकावट एकदम से रोड पे आए तो हम ब्रेक्स अप्लाई करके रोक पाएं, उस कोलिजन को अवॉइड कर पाएं।
ऐसी सिचुएशन ना हो जाए कि जैसे एकदम से कोई शार्प टर्न आ गया, आप एकदम सीधा सीधा जा रहे थे, आपको पता ही नहीं था कि आगे कोई टर्न आने वाला है, आप चलते जा रहे थे, चलते चलते जा रहे थे, किसी अनजान रोड पे आप जा रहे हैं, पहली बार उस रोड को यूज कर रहे हैं, आपको एकदम टर्न मिला, एकदम टर्न मिलते ही यहाँ पे कोई ऑब्स्टेकल आ गया रास्ते में, तो आपको समय नहीं मिल पाएगा ब्रेक्स अप्लाई करने का, कोलिजन होने के चांसेस हो जाएंगे वहां। तो ऐसा हाईवे डिजाइन करना है कि एट ऑल टाइम्स हमें इतना डिस्टेंस तो दिखता रहे कि जब भी ब्रेक्स अप्लाई करने हो अगर, तो ब्रेक्स अप्लाई हो जाएं और उससे कोलिजन होने से बच जाएं हम, जो भी आगे ऑब्स्टेकल आ सकता है उससे कोलिजन होने से बच जाए। तो कुल मिला के साइट करना, जैसे हम बोलते हैं ना साइट, हमारी आई साइट कैसी है, आपकी आई साइट अच्छी है, आंखों की आई साइट के लिए अच्छा खाना खाना चाहिए, ग्रीन वेजिटेबल्स खाना चाहिए, एक्सरसाइज करनी चाहिए, योगा करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम बोलते हैं आई साइट को इंप्रूव करने के लिए। तो Sight distance, देखने वाले, दिखने में जो आते हैं डिस्टेंसेस, उन डिस्टेंसेस की बात कर रहे हैं। अब उन डिस्टेंसेस में कौन कौन से डिस्टेंस आ जाएंगे कि अगर आप सेफ Stopping Sight Distance की बात कर रहे हैं तो उतना डिस्टेंस मिल जाए आपको कि अगर व्हीकल को रोकना पड़े तो रोक पाए, उतना डिस्टेंस हमेशा विजिबल होना चाहिए रोड पर। दूसरा कि अगर आप ओवरटेक कर रहे हैं किसी को, अगर आपके आगे कोई स्लो मूविंग व्हीकल है, हम ये नहीं कह रहे आप बहुत तेज चलाते हैं व्हीकल, नहीं, आप डिजाइन स्पीड से ही चल रहे हैं, आपके आगे कोई स्लो मूविंग व्हीकल जा रहा है तो अब तो उसे ओवरटेक करना बनता है। तो जब आप उसे ओवरटेक बन करेंगे तो क्या इतना रोड का लेंथ आपके पास विजिबल है हमेशा कि आप एकदम सेफ फील करें, कंफर्टेबल फील करें उसको ओवरटेक करने में, कि आप अपनी लेन चेंज करेंगे, एक्सेलरेट करेंगे, उसको ओवरटेक करेंगे और वापस अपनी लेन में आ जाएंगे without colliding from a vehicle coming from opposite direction. तो ये आप इंश्योर करेंगे तो वो भी एक प्रकार का Sight Distance हो गया। intersection पे आप जा रहे होंगे तो आप नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहे हैं, कोई ईस्ट डायरेक्शन से व्हीकल आ रहा है, तो एट ऑल टाइम्स आपको ये दोनों व्हीकल्स दिखने तो चाहिए एक दूसरे को, जिससे कि अगर कोई डिलेमा की सिचुएशन आती है, कोई कंफ्यूजन की सिचुएशन आती है तो ब्रेक्स अप्लाई हो पाए और इनका कोलिजन अवॉइड हो जाए। तो ये सारे डिस्टेंस होंगे। अगर हम बात करें सेटबैक डिस्टेंस की, मतलब अगर किसी कर्व पे थे लेट से, अब इस कर्व पे थे, यहाँ पे कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्टेड है, तो ये बिल्डिंग कितनी दूर होनी चाहिए जिससे कि किसी व्हीकल को यहां से इजीली इस तरफ से आने वाला व्हीकल या ऑब्स्टेकल इजीली दिख जाए। तो मेन रोड के सेंटर लाइन से इस इस, इस बिल्डिंग को कितनी दूर रखा जाए, तो सेटबैक डिस्टेंस हो गया। तो ये सारे Sight Distances हैं जो हमें देखने होंगे। अब इनके अंदर अगर हम बात करें तो सबसे पहला SSD आता है, Stopping Sight Distance। दूसरा सेफ overtaking Sight Distance या पासिंग Sight Distance के नाम से भी हम इसको जानते हैं कि ओवरटेक करने के लिए कितनी लेंथ चाहिए आपको यहाँ। तीसरा safe sight distance for entering an uncontrolled intersection, ऐसा intersection जिसपे अभी कंट्रोल नहीं है, या फिर ये कह लीजिए कंट्रोल कैसे लगाते हैं हम, एक्टिव कंट्रोल होता है, पैसिव होता है, पार्शियल कंट्रोल होता है। फिलहाल के लिए यूं समझ लीजिए आप कि अगर कोई ट्रैफिक जा रहा था, किसी intersection को क्रॉस कर रहा था, तो आपने ट्रैफिक सिग्नल्स लगा दिए, वहां पर सिग्नल लगा दिया ना, रेड है, एम्बर है, ग्रीन है, तो वो सिग्नल्स देख करके आप कंट्रोल कर पा रहे हैं उस फ्लो को।
तो अनकंट्रोल्ड अगर है, ट्रैफिक सिग्नल्स वहां पे नहीं है, व्हीकल्स क्रॉस करते जा रहे हैं, राइट एंगल पे दो रोड्स क्रॉस कर रही हैं, तो उस केस में कितना डिस्टेंस हमेशा विजिबल होना चाहिए हमें। उसके बाद Intermediate Sight Distance, ऐसा डिस्टेंस जहां पर ओवरटेकिंग की पॉसिबिलिटी नहीं बन पा रही है, कि इतना प्रोविजन नहीं हमारा बन पा रहा है कि हम वहां पर ओवरटेकिंग Sight Distance प्रोवाइड कर पाए, ऐसी सिनेरियो अगर हो जाते हैं तो वहां Intermediate Sight Distance प्रोवाइड कर दिया जाता है। फिर आते हैं हेडलाइट Sight Distance पे। हेडलाइट Sight Distance की क्या ज़रूरत है? हेडलाइट Sight Distance अगर बिल्कुल फ्लैट रोड है तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, फ्लैट रोड के अकॉर्डिंग तो ठीक है, लेकिन जैसे कल हमने एक एग्जांपल लिया था कि valley curve, अगर valley curve है, इस प्रकार का कोई कर्व बना हुआ है, अब उसके अंदर अगर रात को कोई व्हीकल चल रहा है तो उसकी हेडलाइट तो यहीं तक ही गिरेगी ना। तो इस कर्व को मैं ऐसा बनाऊं, ऐसा बनाऊं या ऐसा बनाऊं, कैसा बनाऊं इस valley curve को एक जगह से दूसरी जगह इनमें कनेक्ट करने के लिए? तो हम ऐसा ही तो बनाएंगे जिससे कि हमेशा इतने डिस्टेंस तक तो हेडलाइट थ्रो हो, लाइट का थ्रो इतना तो हमेशा मेंटेन रहे जिससे कि अगर हमें व्हीकल को रोकना पड़े तो रोक पाए। तो ये कुछ Sight Distance जो हैं वो हमें कंसीडर करने होते हैं। पहला Stopping Sight Distance, जिसे हम बोल देते हैं नॉन पासिंग Sight Distance भी, ये आपको याद रखना है। तीन चार बार इसकी डेफिनेशन अभी हम बोल चुके हैं कि वो डिस्टेंस कि जैसे ही हमें ऑब्स्टेकल दिखे तो हम पहले सोचेंगे थोड़ी देर तक कि हाँ क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में, फिर वो रिएक्ट करने का जो टाइम हम ले रहे हैं वो रिएक्शन टाइम लें और फिर ब्रेक्स अप्लाई करने पड़े तो वो करें और हमारा व्हीकल रुक जाए, वो ब्रेकिंग लेंथ के अंदर अंदर रुक जाए इससे पहले कि कोलिजन हो, तो वो Stopping Sight Distance होता है। ओवरटेकिंग Sight Distance, ओवरटेक करने के लिए या पासिंग करने के लिए कितना डिस्टेंस चाहिए। Intermediate Sight Distance आपके पास है कि जब ओवरटेकिंग Sight Distance ना प्रोवाइड कर पा रहे हों हम, तब ट्वाइस ऑफ SSD के बराबर Intermediate Sight Distance प्रोवाइड कर दें आप। उसके बाद Sight Distance एट intersection, कि जब आप किसी अनकंट्रोल्ड intersection पे जा रहे थे तो क्या हमेशा इतना डिस्टेंस आपके पास विजिबल था कि कोई कंफ्यूजन वाली सिचुएशन के अंदर ये व्हीकल भी यहां तक रुक पाए, ये व्हीकल भी यहां तक रुक पाए। बेटर सिचुएशन तो यही होती है कि दोनों में थोड़ी एक अंडरस्टैंडिंग बैठ जाए, ऐसे दूर दूर से देखते ही अंडरस्टैंडिंग बन गई कि भाई तुम पहले निकल जाओ, मैं आराम से निकल जाऊंगा, ठीक है, तो ये पहले निकल जाए, ये बाद में निकल जाए, या फिर ये पहले चला जाए, ये बाद में चला जाए, या अगर वर्स्ट केस सिनेरियो में दोनों ही एकदम बिल्कुल ईगो पे आ गए, क्यों मैं क्यों पहले जाऊं या तुम पहले क्यों जाओ, तो ऐसी सिचुएशन में अगर ब्रेक्स अप्लाई करने पड़ जाएं तो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ दोनों व्हीकल के लिए सेफ Stopping Sight Distance मिल पाए। तो एक ट्राइंगल की प्रॉपर्टी यूज करके क्या हम ये डिस्टेंस बता सकते हैं कि ये डिस्टेंस कितना होना चाहिए जिससे कि दोनों व्हीकल्स अपने सेफ Stopping Sight Distance में रुक पाए। उसके बाद आता है हेडलाइट Sight Distance, जो कि हमने एग्जाम्पल लिया valley कर्व्स वाला, कि नाइट ड्राइविंग सिचुएशंस के अंदर क्या लाइट का थ्रो हमेशा इतना है, क्या लाइट का थ्रो आप ये मान के चलेंगे व्हीकल एकदम परफेक्ट है, रेंज रोवर में आप जा रहे हैं, लाइट की कोई दिक्कत ही नहीं है, ऑटो एडजस्टिंग लैंप्स भी हैं, लेकिन क्या हमेशा इतना लेंथ या इतना स्ट्रेच ऑफ रोड अवेलेबल है जिस पर लाइट अगर जाए तो वो दिखता रहे, व्हीकल को रोकना पड़े अगर तो रोक पाए। तो हेडलाइट साइट डिस्टेंसेस, पहले डिस्टेंस पे आते हैं। SSD OSD में टी की वैल्यू पे बहुत डाउट होता है, अभी तो दोस्त पढ़ेंगे हम। छत वाली साइड में तो लाइट लगा ही सकते हैं valley curve के केस में। अब ऐसे तो बहुत जुगाड़ कर सकते हैं ना व्हीकल की। देखो हमारी जिम्मेदारी क्या है वो हमें परफेक्टली करनी चाहिए, हमारा काम क्या है वो हमें परफेक्टली करना चाहिए। अब हम लोगों को थोड़ी ना बोलेंगे कि जी आप अपने व्हीकल की छत पे एडिशनल लाइट्स लगा लीजिए, फ्लड लाइट्स लगा दीजिए, एलईडी लगा दीजिए और कुछ दस तरीके की लाइटें लगा लीजिए अपने अपने उसके ऊपर, हाईवे की हमारी गारंटी नहीं है, ऐसा थोड़ी ना करेंगे। अगर हमें कोई ऐसा स्ट्रेच मिला है जहां पर Summit curve, valley curves है, किसी हिली रीजन के अंदर अगर हमें रोड कंस्ट्रक्ट करनी है तो जिम्मेदारी हमारी बनती है ना। अगर हम रोड बना रहे हैं तो हमारी जिम्मेदारी है उनकी, उन लोगों की सेफ्टी की। तो हमें ध्यान रखना होगा ना कि अगर एक ऑर्डिनरी व्हीकल कोई खरीद करके ला रहा है जो कि सही नॉर्म्स के अंदर आईआरसी की गाइड गाइडलाइंस जो है उनके अंतर्गत और सही स्पेसिफिकेशन के अंतर्गत वो व्हीकल बनाया गया है, ऑर्डिनरी लाइट्स हैं उसके अंदर, तो हम रोड ऐसी बनाए ना कि हमेशा इतना डिस्टेंस उसके लाइट के थ्रो के कारण बना रहे वहां पर, जिससे कि उसको कोई प्रॉब्लम ना आए, है ना। अब लगाने को मॉडिफिकेशन, अब एंड यूजर तो कुछ भी करे, वो अपनी सेफ्टी के लिए और ज़्यादा प्रोविजन रखता है तो वो अच्छी बात है, लेकिन हमारी जिम्मेदारी तो यही बनती है कि एक ऑर्डिनरी व्हीकल जो है वो भी वहाँ सेफली और कंफर्टेबली ड्राइव कर पाए। यही तो हमारा ओवरऑल पर्पज़ क्या है हाईवे को डिज़ाइन करने का, कि सेफ हो डिज़ाइन, पहली चीज़ तो सेफ हो उस हाईवे पर चलना, और दूसरा कंफर्टेबल हो, टाइम बचे एक जगह से दूसरी जगह कम्यूट करने में। चलें आगे बढ़ते हैं। सेफ Stopping Sight Distance क्या है? एक नादान सा बालक है, रोड क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है, या फिर ये कह लीजिए रोड के साइड में कोई प्ले ग्राउंड है, खेल रहा था, उसकी फुटबॉल गिर गई रोड के ऊपर, भागता भागता बेचारा चला गया, ठीक है, वो भागता भागता यहाँ पर चला गया, रोड के बीच में आ गया। अब आपके पास गाड़ी है, गाड़ी के अंदर एडास नहीं है, ऑटोमेटिक सेफ्टी जो है, जो कोलिजन मिटिगेशन वाला सिस्टम वो भी उसके अंदर नहीं है, वो गाड़ी अपने आप रुक जाए। पुराने ज़माने की गाड़ी है आपके पास। अब इस गाड़ी के अंदर आप ड्राइव कर रहे हैं, मैनुअल सारी चीज़ें, मैनुअल कंट्रोल्स हैं, सब कुछ आपको करना है। तो आपने देखा यहाँ पे इस पॉइंट पे आके आपने देखा कि भाई सामने रोड पे एक बच्चा आ गया है, अब आपका दिमाग क्या बोलेगा, सोचना शुरू कर देगा। हो सकता है आप डर जाएं, हो सकता है आप शौक में आ जाएं, हो सकता है आप गुस्से में आ जाएं, क्या है ये आजकल के बच्चे एकदम रोड पे आ जाते हैं, कुछ भी थोड़े बहुत इमोशंस आएंगे, थॉट्स आएंगे। आपके जो, जो भी सेंसेस थे, आंखों के थ्रू आपने देखा तो आपके सेंसेस ने दिमाग तक मैसेज भेजा एक कि देखो दिमाग आगे ऑब्स्टेकल आ गया, एक बच्चा आ रहा है एकदम से। फिर दिमाग ने उसको सोचा, उसमें आइडियाज़ डेवलप किए, आइडियाज़ डेवलप करने के बाद उससे रिलेटेड इमोशंस आए। अब इमोशंस कुछ भी हो सकते हैं, सेंस ऑफ शॉक हो सकता है, एंगर हो सकता है, या फिर आप हो सकता है एकदम से डर जाएं, फियर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारे प्रोसेस हुए। फिर आपके दिमाग ने कहा कि चलो चलो ऐसा करो, ब्रेक अप्लाई करो, ठीक है, वर्स्ट के सिनेरियो ब्रेक अप्लाई करो, नहीं तो आप कहेंगे लेफ्ट राइट टर्न ले लो या फिर वो निकल जाएगा तब तक बच्चा क्रॉस कर जाएगा, लेकिन वर्स्ट के सिनेरियो दिमाग कह रहा है ब्रेक अप्लाई करो, आपने ब्रेक अप्लाई कर दिए। जितने टाइम में ये प्रोसेस हुआ, आप रिएक्ट करने का टाइम ले रहे थे, तो उतने टाइम में आपका व्हीकल यहाँ से यहाँ तो मूव कर गया था। उस डिस्टेंस को बोलते हैं लैग डिस्टेंस। जो रिएक्ट करने के लिए आपने टाइम लिया वो लैग डिस्टेंस। अब यहाँ आकर के ब्रेक्स अप्लाई होने शुरू हुए, यहाँ से ब्रेक, अब ऐसा थोड़ी ना ब्रेक लगाते गाड़ी वहीं के वहीं रुक जाएगी, ब्रेक्स अप्लाई होने शुरू होंगे, वो जो गाड़ी का मोमेंटम है उसके अगेंस्ट फ्रिक्शन काम करेगा, फ्रिक्शन काम करेगा और फ्रिक्शन उसको रेस्ट पे लेकर के आएगा यहाँ तक। तो वो डिस्टेंस कितना होना चाहिए मिनिमम जिसमें कि लैग डिस्टेंस का मार्जिन भी रह जाए, ब्रेकिंग डिस्टेंस का भी, B R A K I N G, B R E A K तो होता है तोड़ देना, ब्रेक कर देना, B R A K I N G का मतलब ब्रेक्स जो अप्लाई कर रहे हैं, रिटार्ड जो कर रहे हैं व्हीकल की स्पीड को हम, तो यहां से यहां तक ये रुक गया। तो stopping sight distance is the combination of lag distance and braking distance. अब ये किस किस के ऊपर डिपेंड करता है SSD, जितना तेज चला रहे होंगे उतना ही ज्यादा दूरी में जाके व्हीकल रुकेगा आपका, और रिएक्शन टाइम जो आप लेंगे, भले रिएक्शन टाइम उतना ही है लेकिन व्हीकल तेजी से ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगा ना, तो क्या स्पीड ऑफ व्हीकल के ऊपर ये डिपेंड करता है स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस? बिल्कुल डिपेंड करता है। उसके बाद अगर हम बात करें कि रोड कैसी है, रोड के फीचर्स कैसे हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा डेफिनेटली। फिर उसके बाद ड्राइवर कितनी हाइट पे बैठा है, ड्राइवर कितनी हाइट पे बैठा है। अगर आप किसी ट्रक के अंदर बैठे हैं, किसी बस के अंदर बैठे हैं, तो रोड से अच्छी खासी हाइट होती है। एसयूवी में, स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल में आप बैठे हैं एकदम, तो फॉर्च्यूनर में बैठे हैं एकदम अच्छी खासी हाइट से, दूर से आप कोई भी ऑब्स्टेकल आएगा उसको देख पाएंगे। यहीं पे आप अल्टो में बैठे हैं, रोड के बिल्कुल एकदम ऐसे लग रहा है रोड पे ही बैठे हैं, इतनी कम हाइट से अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा दूर तक विजन जो है वो नहीं बन पाएगा। आईआरसी हमें क्या कहता है कि आप SSD कैसे डिज़ाइन करें। आईआरसी हमें कहता है कि ड्राइवर की आंखों का जो लेवल है वो रोड के लेवल से कितनी हाइट पर आप मान लीजिए 1.2 मीटर की हाइट पे आप मान लीजिए 1.2 मीटर की हाइट पे आप ड्राइवर के आई लेवल को कंसीडर करेंगे।
ऑब्जेक्ट या ऑब्स्टेकल जो आ रहा है उसकी हाइट आप मान लीजिएगा 15 सेंटीमीटर या फिर 0.15, इतना कंसीडर करके डिजाइन आपको करना है। तो SSD को इंपैक्ट करने वाले कौन-कौन से फैक्टर्स हो गए? स्पीड हो गया, रिएक्शन टाइम हो जाता है, ड्राइवर की जो आई लेवल है उसका हाइट कंसीडर करना है आपको, ऑब्जेक्ट जो है उसका हाइट आपको कंसीडर करना है, फ्रिक्शन कंसीडर करना है कि यहाँ पर अब ब्रेक अप्लाई होने शुरू हो गए तो फ्रिक्शन भी तो यहाँ इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है ना, फ्रिक्शन कितना लग रहा है, ज़्यादा फ्रिक्शन होगा तो कम दूरी में रुक जाएगा, फ्रिक्शन ही कम मिल रहा है तो डिस्टेंस ज़्यादा चाहिए होगा रोकने के लिए। तो कौन कौन से फैक्टर हैं? Reaction time of the driver, अब ये ड्राइवर पे डिपेंड करता है। आईआरसी तो कहता है 2.5 सेकंड लेना, लेकिन अगर ड्राइवर एक्सपीरियंस्ड है तो वो कम रिएक्शन टाइम लेगा, उसको पता है कि हाँ रोड के ऊपर कैसे क्या क्या चीज़ें एकदम से कभी कभी हो जाती हैं, तो वो रिएक्ट करने में टाइम कम लेगा, कम रिएक्शन टाइम होगा। लेकिन कोई नया ड्राइवर है, अभी अभी जस्ट सीखा है, तो उस केस में उसको रिएक्शन टाइम हो सकता है ज़्यादा चाहिए हो। स्पीड ऑफ व्हीकल कितनी है, ब्रेक्स की एफिशिएंसी कितनी है, ब्रेकिंग एफिशिएंसी कितनी है, तो आईआरसी रिकमेंड करता है कि ब्रेकिंग एफिशिएंसी कम से कम 50% होनी चाहिए। जितना मैक्सिमम फ्रिक्शन डेवलप हो सकता है टायर और रोड के बीच में, आईआरसी कहता है ब्रेक लगाते वक्त उस मैक्सिमम फ्रिक्शन का कम से कम आधा तो ऑब्टेन होना चाहिए। फ्रिक्शन कोफिशिएंट लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में, लेंथ की डायरेक्शन में जब व्हीकल चल रहा है उस डायरेक्शन में जो फ्रिक्शन वर्क करेगा वो 0.35 से 0.4 होना चाहिए। उसके बाद रोड के ग्रेडियंट पे भी फर्क पड़ेगा कि अगर आप चढ़ाई पर जा रहे हैं और ब्रेक अप्लाई किया आपने तो कम दूरी में ही रुक जाएगा, क्योंकि ग्रेविटी का एक कंपोनेंट आपको एम जी साइन थीटा नीचे की डायरेक्शन में वैसे ही खींच रहा है। अगर आप डाउन द हिल आ रहे हैं तो इस केस में अब ग्रेविटी का एक component M G sine theta आपको और आगे की तरफ पुश कर रहा था, तो अब और ज़्यादा दूरी चाहिए होगी और ज़्यादा डिस्टेंस चाहिए होगा रुकने के लिए। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिन पे SSD डिपेंड कर रहा है। सबसे पहले अगर हम बात करें SSD lag distance plus braking distance के बराबर आ जाता है। लैग डिस्टेंस वो डिस्टेंस जो सोचने में, समझने में, उस सिचुएशन को एनालाइज करने में और रिएक्ट करने में जो टाइम लग गया, जो रिएक्शन के दौरान जितना डिस्टेंस व्हीकल कवर कर गया था वो आपका लैग डिस्टेंस है। उसके बाद ब्रेकिंग डिस्टेंस आ जाता है। अगर हम बात करें कि क्या वर्क डन होना चाहिए, वर्क डन किसने किया, यहाँ पे व्हीकल की एनर्जी कितनी थी, हाफ एम वी स्क्वायर थी। यहाँ व्हीकल की एनर्जी कितनी थी, हाफ एम वी स्क्वायर। यहाँ पर आकर के जीरो हो गई, kinetic energy half M V square से जीरो हो गई, रुक गया व्हीकल। किसने रोका इस एनर्जी को, किसने काउंटर किया, इस एनर्जी को काउंटर किया फ्रिक्शन ने। Work done by friction. Friction क्या है, mu M G, mu M G frictional force हो गई, मल्टीप्लाइड बाय कितना डिस्टेंस, तो फोर्स इंटू डिस्टेंस, यही तो वर्क होता है, वर्क डन होता है। तो यहां से अगर इन दोनों को हम रिलेट करें, हाफ एम वी स्क्वायर को हमने लिख दिया W is equal to M G, तो m को हमने एक्सप्रेस कर दिया W by जी, तो हाफ एम वी स्क्वायर में m की जगह W by जी पुट कर दिया हमने। और फिर इसके बाद इसको म्यू एम जी, यानी कि ये तो हो गया फ्रिक्शनल फोर्स, कितने डिस्टेंस तक वो फ्रिक्शन ने वर्क किया, एल डिस्टेंस तक वर्क किया, तो ये mu M G into L, ये work done by friction equals to half M V square हमने पुट कर दिया। हाफ एम वी स्क्वायर की जगह हाफ डब्ल्यू वी स्क्वायर हमने पुट कर लिया, one by two G W V square. तो जहां से हमारे पास एल की वैल्यू आ गई V square upon two G mu. Overall अगर हम कंक्लूड करें तो हमारे पास फॉर्मूला जो आ गया SSD का वो आ गया वी टी, मतलब वी वेलोसिटी से व्हीकल चल रहा था शुरू में, टी उसने रिएक्शन टाइम लिया तो शुरू में v इंटू टी डिस्टेंस उसने ट्रेवल कर लिया लैग डिस्टेंस के फॉर्म में, उसके बाद ब्रेकिंग डिस्टेंस, ब्रेक जब लगे तो कितना डिस्टेंस उसको चाहिए था। क्वेश्चन में ध्यान देना है कि आपको सवाल में उसने पूछा क्या है। क्वेश्चन में आप उसने पूछा है कि मुझे ये बताओ लैग डिस्टेंस कितना है, या उसने ये बोला है कि मुझे ये बताइए ब्रेकिंग डिस्टेंस कितना है, या फिर उसने बोला है कि SSD कैलकुलेट करके बताएं। तो इनमें कंपोनेंट्स इंडिविजुअली आपको समझ में आने चाहिए। V इंटू टी आर का मतलब तो ये सिर्फ और सिर्फ लैग डिस्टेंस है, ये सिर्फ और सिर्फ लैग डिस्टेंस है। उसके बाद v square upon two G F की अगर हम बात करें तो ये आपके पास ब्रेकिंग वाला डिस्टेंस आता है कि ब्रेकिंग के दौरान कितनी दूरी में जा करके आपका व्हीकल रुकेगा। तो उसने पूछा क्या है, SSD पूछा है, सिर्फ ब्रेकिंग डिस्टेंस, सिर्फ लैग डिस्टेंस क्या पूछा है, इस पे आप ध्यान दीजिएगा। अगर आपका व्हीकल ग्रेडियंट पे है, चढ़ाई पे अगर जा रहा है, तो आपको पता है ना, याद करो वो बचपन के दिन जब क्या हुआ करता था, एक इंक्लाइंड ब्लॉक हुआ करता था ग्यारहवीं बारहवीं की क्लासों में, जब आईआईटी के सपने दिखाए जाते थे। यहाँ पे एम मास होता था, ये एम नीचे अगर फोर्स लगाएगा तो वो एम जी लगाएगा, ये एंगल यहाँ पर थीटा था, ये 90 था, ये 90 माइनस थीटा था, ये 90 माइनस थीटा, ये पूरा 90 अगर, तो ये एंगल आपका थीटा। अब आपके पास ये एम जी, एम जी के साथ ये एंगल थीटा और साथ वाला कंपोनेंट बन जाएगा M G cos theta, M G cos theta के परपेंडिकुलर वाला बन जाएगा M G sine theta, M G sine theta. तो ये एम जी साइन थीटा जब भी कोई इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर कोई व्हीकल मूव करेगा तो नीचे की डायरेक्शन में एम जी साइन थीटा उसे खींच रहा होगा। अब जब इंक्लाइंड डायरेक्शन में जा रहा था तो चाहे तो एम जी साइन थीटा कह लीजिए या डब्ल्यू की जगह हम एम जी लिख रहे हैं ना, तो डब्ल्यू साइन थीटा उसे लिख लीजिए, वो नीचे की डायरेक्शन में जा रहा होगा। अगर ब्रेक्स अप्लाई करेंगे आप, जब ऊपर जा रहे थे और ब्रेक्स अप्लाई करेंगे तो एक फ्रिक्शन का component mu M G cos theta ये भी यहाँ पर एक्ट करेगा। तो आपने बोला कि डब्ल्यू साइन थीटा इस तरफ लग रहा है और इसको काउंटर कौन कर रहा है, इसको काउंटर कौन कर रहा है, इसको काउंटर कर रहा है, इस व्हीकल को फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा था वो, इसको फ्रिक्शन रोकने की कोशिश कर रहा है। तो एक एम जी साइन थीटा, एक mu m g cos theta आपके पास है, और फोर्स जो है इस व्हीकल का जो फॉरवर्ड डायरेक्शन में इसको लेके जा रहा था वो। तो आपने mass into acceleration M A equals to क्या लिखा आपने, इसकी इक्वेशन लिखी पूरी, इसकी फोर्स की इक्वेशन लिखी कि ये व्हीकल अगर इस डायरेक्शन में चल रहा था तो मास इनटू एक्सेलरेशन फोर्स की इक्वेशन, कौन कौन सी फोर्स लग रही थी, एक तो mu m g cos theta लग रही थी, mu m g cos theta, और एक लग रही थी एम जी साइन थीटा, ये फोर्सेस लग रही थी equals to M A. Negative sign क्यों यूज करेंगे यहाँ, क्योंकि रिटार्ड हो रहा है, स्पीड रिड्यूस होती चली जा रही है। तो ये लिखा आपने, यहाँ से एक्सेलरेशन की वैल्यू आई a equals to minus mu g cos theta plus g sine theta. W sine theta को अप्रॉक्सीमेटली टेन थीटा के बराबर हमने लिख दिया था। न्यूटन की इक्वेशन लगाई, v square minus u square equals to two A S, values put कर दी इसमें एक्सेलरेशन की, सिंप्लीफाई किया और हमारे पास वैल्यू आ गया एल का v square upon two g mu plus N by hundred. या फिर ओवरऑल अगर कंक्लूड करें, SSD का एक फॉर्मूला ये याद रखना है, अगर व्हीकल ग्रेडियंट पर जा रहा है, अप द ग्रेडियंट जा रहा है, ऊपर की डायरेक्शन में अगर मूव कर रहा है व्हीकल, अगर ऊपर की डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ऊपर की डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो जाहिर सी बात है कि व्हीकल को ब्रेक लगाने पर कम डिस्टेंस चाहिए होगा रुकने के लिए, क्योंकि ग्रेविटी खुद नीचे खींच रही थी उसको, इस, इस साइड खींच रही थी, तो डिस्टेंस कम चाहिए होगा। या फिर इसे ऐसे याद रख सकते हैं, अप ग्रेडियंट अप पॉजिटिव, तो यहाँ पॉजिटिव अगर यूज करेंगे तो ये नीचे वाली क्वांटिटी ज़्यादा होगी, ये नीचे वाली क्वांटिटी अगर ज़्यादा होगी, डिनोमिनेटर ज़्यादा होगा, तो ओवरऑल ये पूरी क्वांटिटी, ये पूरा ब्रेकिंग डिस्टेंस कम हो जाएगा। तो मतलब अप ग्रेडियंट के केस में SSD कम होगा। डाउन ग्रेडियंट माइनस से याद रख सकते हैं, तो यहाँ माइनस है, मतलब अगर किसी क्वांटिटी में माइनस आ रहा है तो डिनोमिनेटर वाली क्वांटिटी छोटी हो जाएगी, अगर डिनोमिनेटर की क्वांटिटी छोटी होगी तो ओवरऑल ये ब्रेकिंग डिस्टेंस जो है ये बड़ा हो जाएगा। तो डाउन ग्रेडियंट में जब आप ढलान पर आ रहे थे तो उस वक्त आपको ज़्यादा डिस्टेंस चाहिए होगा व्हीकल को रोकने के लिए। तो V T plus V square upon two G F, अगर ग्रेडियंट्स कंसीडर करने हैं तो V T plus V square upon two G F plus minus कितने परसेंट का ग्रेडियंट है वो आपको यूज करना है। आईआरसी कुछ बातें भी रिकमेंड करता है। और बताइए, सब ठीक ठाक, समझ में आ रहा है सबको?
चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आईआरसी कुछ बातें रिकमेंड करता है हमें, आईआरसी कुछ बातें हमें कहता है। क्या रिकमेंड करता है? आईआरसी कहता है कि अगर एक सिंगल लेन वाली रोड है, मतलब ऐसी रोड जिसकी विड्थ जो है वो 3.75 मीटर ही है, या यूँ कहें कि एक व्हीकल ही आराम आराम से जाएगा, दो व्हीकल पैरेलली रन नहीं करेंगे। तो अब एक व्हीकल यहाँ से जा रहा था और अगर मान लीजिए सामने से एक व्हीकल आ रहा था, अब तरीका तो यही होता है जैसे विलेज रोड्स होती हैं, विलेज भी आजकल के बहुत ज़्यादा हाईटेक हो गए हैं, लेकिन मान लीजिए कोई ऐसा विलेज है जहाँ पर ऐसी रोड है सिंगल लेन वाली। अब अगर इन दोनों व्हीकल को एक दूसरे को साइड देनी है तो ये रोड से नीचे उतरेगा, ये इस तरफ थोड़ा नीचे उतरेगा, क्रॉस कर जाएँगे एक दूसरे को। लेकिन कोई कंफ्यूजन की स्टेट अगर बन जाए तो ऐसी स्थिति के अंदर हमें ये इंश्योर करवाना होगा कि ये व्हीकल जो है ये अपने SSD के अंदर रुक पाए और ये वाला व्हीकल अपने SSD के अंदर रुक पाए, दोनों के बीच में कोलिजन ना हो। तो एक ऐसी रोड जो कि सिंगल लेन रोड है जिस पर टू वे ट्रैफिक है, व्हीकल्स आ भी रहे हैं और व्हीकल जा भी रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, ट्वाइस ऑफ SSD डिस्टेंस हमें चाहिए होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगर आपके पास अनडिवाइडेड हाईवे है जिसके ऊपर टू वे ट्रैफिक है, अनडिवाइडेड हाईवे जिस पर टू वे ट्रैफिक है, उस केस में ग्रेडियंट का इफेक्ट जो है वो कंसीडर नहीं करते हैं SSD को कैलकुलेट करने के लिए। डिवाइडेड हाईवे के लिए ग्रेडियंट जो इफेक्ट है उसको कंसीडर करते हैं। SSD वर्टिकल कर्व्स के ऊपर अगर हम कैलकुलेट करेंगे, वर्टिकल कर्व्स के ऊपर मतलब कि जब आप इस तरीके से कोई ऐसी रोड के ऊपर जा रहे हैं, पहले ऊपर जा रहे हैं फिर उसके बाद नीचे आ रहे हैं, ग्रेडियंट है, वर्टिकल कर्व है, तो उस केस में SSD जो कैलकुलेट किया जाएगा, जो डिस्टेंस कैलकुलेट किया जाएगा, वो इसकी सेंटर लाइन वाली लेंथ के अकॉर्डिंग डिस्टेंस हम कैलकुलेट करेंगे। SSD को कैलकुलेट करने के लिए ड्राइवर का आई लेवल 1.2 मीटर और ऑब्जेक्ट का 0.15 मीटर कंसीडर करेंगे।
अगर कहीं पर SSD नहीं प्रोवाइड किया जा पा रहा, कोई ऐसी सिचुएशन बन गई जहां रोड का ऐसा सिंगल स्ट्रेच नहीं मिल रहा है, सीधा दिखते हुए SSD का डिस्टेंस नहीं अडॉप्ट हो पा रहा है, तो उस केस में प्रॉपर साइन बोर्ड्स लगाएंगे कि आगे तीव्र मोड़ है, ठीक है, शार्प कर्व है आगे आपका, स्पीड स्लो कर लीजिए, इस तरीके के आप वहां पर साइन बोर्ड्स अप्लाई करेंगे। स्पीड्स के अकॉर्डिंग, अलग अलग स्पीड्स के अकॉर्डिंग आईआरसी ये रिकमेंड करता है, लेकिन हम ये नहीं याद रखेंगे। डायरेक्टली क्वेश्चन के अंदर वैल्यू पुट करके सॉल्व करके भी आप इसे कर सकते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन आप सभी के सामने है, इसको सॉल्व करें। हम अच्छे हैं दोस्त। देखिए दो कार्स हैं, एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रही हैं, एक कार इस तरफ से आ रही है, एक कार सामने से आ रही है, दो कार्स एक दूसरे को अप्रोच कर रही हैं। इनकी स्पीड्स की अगर हम बात करें तो 90 किलोमीटर पर आवर और 60 किलोमीटर पर आवर है। रिएक्शन टाइम 2.5 सेकंड लेना है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.7 लेना है और ब्रेकिंग एफिशिएंसी 50% कंसीडर करनी है। तो फ्रिक्शन जो मैक्सिमम पॉसिबल है सवाल में वो आपको दे दिया कि 0.7 लीजिएगा, लेकिन एक्चुअल में जो एफिशिएंसी है कि ब्रेक्स अप्लाई कर कितना पाएंगे, ब्रेकिंग एफिशिएंसी कितनी है, ब्रेकिंग एफिशिएंसी है 50%, कि अगर ब्रेक लगाएंगे तो जितना मैक्सिमम फ्रिक्शन है ना उसका 50% ही मिलेगा। मतलब कितना मिलेगा, फ्रिक्शन ऑब्टेन कितना होगा, फ्रिक्शन जो ऑब्टेन हो पाएगा वो 50% ऑफ 0.7, तो फ्रिक्शन 0.35 ही मिल पाएगा। जब फ्रिक्शन इतना ही मिल पाएगा, इन दोनों के कोलिजन को अवॉइड करने के लिए हम ये बोलेंगे कि टोटल SSD जो चाहिए वो SSD फर्स्ट व्हीकल का, SSD सेकंड व्हीकल का इतना चाहिए होगा। फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो SSD का फॉर्मूला हमें बोलता है कि velocity into reaction time, velocity यहाँ किसमें, मीटर पर सेकंड में पुट करेंगे ये, plus V square upon two G F, ये यूज करेंगे दोनों व्हीकल्स के लिए। तो SSD फर्स्ट व्हीकल के लिए अगर हम लिखेंगे SSD total is equal to first vehicle के लिए वेलोसिटी कितनी दी हुई है, 90 किलोमीटर पर आवर, इसमें दी हुई है 60। 90 किलोमीटर पर आवर को हम लिख सकते हैं, कन्वर्ट कर लीजिएगा फाइव बाई एटीन से, V one is equal to kilometre per hour को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये आपके पास हो जाएगा 25 मीटर पर सेकंड। 16.66 हो जाएगा दूसरे वाला। वेलोसिटी सेकंड केस में फाइव बाई एटीन इंटू सिक्सटी, तो ये 16.66 मीटर पर सेकेंड हो जाता है। तो फर्स्ट केस में v one into T one plus V square upon two G F. Second case में v two into reaction time plus V square upon two G F. Solve कर लीजिए दोनों को, S S D one S S D two को ऐड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा 153.6। फाइव बाई एटीन क्या है दोस्त? अगर आपके पास एक किलोमीटर पर आवर है तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं कि वन किलोमीटर अपॉन आर, इसे लिख सकते हैं आप वन इंटू किलोमीटर को वन थाउजेंड मीटर, वन आवर को लिख सकते हैं थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड, एक जीरो दो जीरो एक दो, ये चली गई। फिर उसके बाद नेक्स्ट आपके पास two fives are ten, two eighteens are thirty six metre per second, ठीक है। और चाहें तो क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं वन या एक्स लिख सकते हैं इसको, ठीक है। लेट से कि ये कुछ एक्स, ये क्या है, कुछ एक्स किलोमीटर पर आवर है, तो एक्स किलोमीटर पर आवर इसको लिख दीजिए, इसे भी कुछ एक्स ले लीजिए, एक्स किलोमीटर पर आवर, यहाँ पर भी एक्स ले लीजिए। तो एक्स अगर kilometre per second, kilometre per hour में था तो इसको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई किया, या फिर x into zero point two seven eight, मतलब जो भी किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ हो उसे जीरो पॉइंट टू सेवन एट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, या फिर फाइव बाई एटीन से कर दीजिए। समझ में आया?
इक्वेशन समझ नहीं आई। इस व्हीकल को रोकना था, इधर से आने वाले को व्हीकल को इसको रोकना था, इसको भी रोकना था ताकि आपस में टकराए ना। तो दोनों का SSD कैलकुलेट करना है, दोनों का SSD कैलकुलेट करना है तो V1 one into T R plus V one square upon two G F, V one into reaction time, reaction time कितना दिया हुआ है, 2.5 सेकेंड दिया हुआ है, वो पुट करेंगे, plus V square upon V one square upon two G F, similarly second के लिए पुट करेंगे। 235.65 आ रहे हैं, 235, ठीक है, 236 के आसपास आ जाएगा दोनों को ऐड करने से, दोनों को ऐड करने से लगभग इतना आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होमवर्क है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लाइव स्ट्रीम खत्म होते ही कमेंट करके आपको बताना है कि करेक्ट आंसर इसका क्या है, ठीक है। एफ ऑब्टेन बताना है। एफ ऑब्टेन का अर्थ है कि आपका टायर और जो रोड है उसके बीच में मैक्सिमम से मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना पॉसिबल है, तो उसे बोल देते हैं एफ मैक्सिमम। अब आप जब रोड को यूज कर रहे थे, ब्रेक एक्चुअल में अप्लाई किए, क्या वो मैक्सिमम वाला फ्रिक्शन काम कर जाएगा क्या? नहीं करेगा। तो जो आपको फ्रिक्शन वहां पर एक्चुअल सिचुएशन में मिलता है उसे बोलते हैं कि कितना फ्रिक्शन ऑब्टेन हुआ है। तो फ्रिक्शन कितना मिला अपॉन मैक्सिमम कितना हो सकता है, वो जो कहलाता है, इसी को तो हम क्या बोलते हैं, ब्रेकिंग की एफिशिएंसी। इसी को तो हम क्या बोलते हैं, ब्रेकिंग एफिशिएंसी। जैसे आपको अगर 10 सवाल समझाए जाएं, उसमें से 8 आपको याद रह जाएं, तो आप कहेंगे कि मेरी लर्निंग एफिशिएंसी 80% है, कि 10 चीजें मुझे बताई जाती हैं तो 8 मैं याद रख लेता हूं, 80% मैं याद रख लेता हूं, तो आप कहते हैं मेरी लर्निंग एफिशिएंसी 80% है। इसी तरीके से मैक्सिमम से मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना हो सकता है, कितना ऑब्टेन हुआ, इसे बोलते हैं ब्रेकिंग की एफिशिएंसी। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन के अंदर कल शाम को 9 बजे यूट्यूब पे, और सुबह 9 बजे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अंदर हमारा अभी जो चैप्टर चल रहा है वो एस एफ डी बी एम डी चल रहा है। सिंपली सपोर्टेड बीम के 2 केस और बचे, उसके बाद ओवरहैंग बीम हम करेंगे कल के सुबह के सेशन के अंदर। अगर आप भी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको ऐप के ऊपर जा करके कोर्स दिख जाएगा। ये कोर्स कंप्लीट कोर्स है जिसमें आपका प्री टू मेन सब कुछ कवरेज होगा, along with question, along with subject wise test, subject के थ्योरी वाले क्वेश्चन, मेंस वाले क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिस भी प्रकार के क्वेश्चंस बनते हैं वो सभी प्रकार के क्वेश्चंस के साथ, प्रैक्टिस के साथ, weekly test, subject wise test और उसके बाद कंप्लीट मॉक टेस्ट जो हम एग्जाम टाइम में जाकर के करेंगे, सब कुछ आपको मिल जाएगा इसी सिंगल कोर्स के अंदर। आप कोड यूज कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको 10% इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। अगर आपने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि जहां पर जो फ्री कंटेंट है वो भी मिलेगा आपको। PDF जो है फ्री PDF यूट्यूब की, ये भी ऐप के ऊपर आपको मिलती हैं, और जो टेस्ट अगर होते हैं, जो फ्री टेस्ट है या फ्री सेशंस हैं, वो भी आपको वहां पर देखने को मिलेंगे।
अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर कर सकते हैं और इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो आप लाइक कर सकते हैं, आपके ऊपर है। जैसे ही ये सेशन खत्म होगा उसके बाद लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं। Thank you so much, take care, bye bye. Ten percent work कर रहा है दोस्त। कंक्रीट की PDF ऑलरेडी अपलोडेड है। कुछ मोटिवेट वाली स्पीच देखो दोस्त, मोटिवेशन जो होता है वो मोटिवेशन एक्चुअल वाला कम और जो ऊपर ऊपर वाला जो होता है गुड फील वाला वो ज़्यादा बेचा जाता है। अच्छा मोटिवेशन वही है जो आपको प्रोग्रेस को ट्रैक करवाए। आपके लिए आपका मोटिवेशन क्या हो सकता है? एक मोटिवेशन ऐसा हो सकता है जो कि आपको पुश करेगा काम करने के लिए। तो वो आप अपनी परिस्थितियां देखिए, अपने दुख दर्द देखिए, अपने परिवार की स्थिति देखिए कि क्या आपको बदलने की आवश्यकता है, वो अपने आप आपको मोटिवेट कर देगा। दूसरा मोटिवेशन, ये तो पर्पस देगा आपको कि क्यों करना है। दूसरा मोटिवेशन जो है वो होगा आपकी खुद की प्रोग्रेस, कि कल आपको क्या आता था, आज आपको क्या आता है, कल क्या आपको Civil Engineering के बारे में पता था और आज कितना आगे चले आए हैं आप, कितने सब्जेक्ट्स के बारे में आपको जानकारी मिल रही है, कितना पढ़ लिया है, कितने सब्जेक्ट कवर हो गए हैं, कितने और कवर करने हैं, कितनों के क्वेश्चंस कर लिए हैं, कितनों के क्वेश्चंस भी करने हैं, रिवाइज कितने कर लिए हैं, शॉर्ट नोट्स कितने बना लिए हैं, टेस्ट कितने दे लिए हैं। तो जैसे जैसे प्रोग्रेस बढ़ती चली जाएगी वो अपने आप ही आपको मोटिवेट करती चली जाएगी। और यही लाइफ लॉन्ग रूल रहने वाला है। सिर्फ यही नहीं कि जो तैयारी के एक दो साल हैं उन सालों में ऐसा, फ्यूचर में जो भी काम करेंगे उसके अंदर जैसे जैसे उस काम का प्रोग्रेस बढ़ेगा वो अपने आप ही आपको मोटिवेट करता रहेगा। किसी और के कुछ कर देने से कुछ नहीं होगा दोस्त। हाँ, वो बात अलग है कि जब आप परेशान होते हैं, जब आप दुखी होते हैं, तो उस वक्त आपको बस एक सेंस ऑफ फील, एक फीलिंग चाहिए होती है कि कोई साथ में है बस, ठीक है, एक सेंस ऑफ कंप्लीटनेस कह लीजिए, एक सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन कह लीजिए, कि उस समय आपको चाहिए होता है कि यार कोई हो जो मुझे इस टाइम में सपोर्ट कर दे। जैसे एग्जाम टाइम में आ जाए तो आपको ऐसी फीलिंग आ जाती है कि यार कोई हो जो बस पढ़ा दे, कोई हो जो बता दे इंपॉर्टेंट क्या है, मैं एकदम अपना अपना हंड्रेड परसेंट दे दूंगा, हंड्रेड क्या टू हंड्रेड परसेंट दे दूंगा। तो ऐसे वाली जो फीलिंग्स आती हैं तो उसके इसमें वो वाला मोटिवेशन फिर भी वर्क करता है कि हाँ जैसे हम सब मिल करके साथ में पढ़ लेते हैं तो उससे थोड़ा मोटिवेशन आ जाता है कि चीज़ें आसान हैं, बस हमें थोड़े से और एफर्ट करने की ज़रूरत है। तो इस प्रकार का मोटिवेशन फिर भी अच्छा होता है। तो मोटिवेशन एक सर्किल भी आप अपना रख सकते हैं, आप आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, जो भी जिन लोगों के साथ आप उठते बैठते हैं उनके बीच में, कि कहीं पे भी कोई निराशाजनक अगर विचार दिमाग में आया, बहुत ज़्यादा लो फील कर रहे हैं, सैड फील कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि यार मीनिंगलेस ही है लाइफ, ऐसे ही चल रही है, तो उस वक्त एक पॉजिटिव थॉट जो है, एक पॉजिटिव चार्ज जो है, वो सारा कुछ, सारी सिचुएशन ही बदल सकता है। तो उस टाइम अपने आप को ऐसे समझिएगा कि आप राजा हैं। आप क्या हैं? राजा हैं, यू आर द किंग। और एक राजा को कभी भी ये शोभा नहीं देता है कि वो इतना लो फील करे। अगर राजा इतना लो फील करेगा, एक लीडर इतना फ्लो फील लो करेगा। अब आप लीडर क्यों हैं? आप अपने परिवार को लीड कर रहे हैं, आप अपने कहीं ना कहीं छोटे भाई बहन दोस्त उनको भी लीड कर रहे हैं। किसी भी फॉर्म में आप करेंगे, कभी आपको कोई करेगा, कभी आप किसी को कर रहे हैं, यानी कि आप एक सोर्स ऑफ मोटिवेशन उनका बन जाएंगे। अगर आप ये सोचेंगे कि आप एक राजा हैं, और एक राजा को ये शोभा कभी भी नहीं देगा कि वो लो फील करे, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। शोभा देना तो दूर है, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। A king can never afford to feel low. उसको हमेशा हाई ऑन एनर्जी रहना होगा, उसे हमेशा पॉजिटिव रहना होगा। जो भी कोई दुख तकलीफें आ रही हैं उन्हें वो दुख तकलीफ ना बोल करके वो एक चैलेंज बोलेगा कि this is just a challenge, how to overcome this situation, how to do better in this situation. आज जो प्रॉब्लम मुझे आ रही है, आज जिस स्थिति में मैं फंसा हुआ हूं, मैं सोच नहीं पा रहा हूं कि क्या करना चाहिए, या फिर मैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहा हूं इस चीज़ के बारे में कि यार मेरे साथ क्या हो रहा है, तो क्या आप आज से दो महीने बाद, दो साल बाद वही चीज़ सोचेंगे? क्या आज से दो महीने बाद आप खुद जो हैं अपने पुराने दो महीने के वर्जन को क्या एडवाइस दे रहे होंगे? या कोई और आपका दोस्त जो है उस स्थिति से अगर गुजर रहा होता तो आप उसको क्या एडवाइस देते? वही एडवाइस प्रेजेंट में दे दीजिए खुद को, तो सारा काम बन जाएगा। सो जस्ट स्टे पॉजिटिव। चीज़ों के ऊपर ऑब्जर्वेशन, जब भी ऐसा लगे ना कि आपके एक्शंस जो हैं वो इम्पैक्ट हो रहे हैं आपके ज़्यादा सोचने की वजह से, आपको परफॉर्मेंस प्रेशर आ रहा है, तो जस्ट बी एन ऑब्जर्वर, एक ऑब्जर्वर बन जाएं कि किसी और के ऊपर ही हो रहा है, मुझे तो बस देखना देखना है कि क्या हो रहा है। रोड के किनारे लड़ाई हो रही होती है, आप क्या कर रहे होते हैं? बस देख रहे होते हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं किसने किसको मारा, आपको दर्द थोड़ी ना होता है। ऑब्जर्वर बन जाइए। अपने साथ भी कुछ बुरा हो रहा हो तो एक ऑब्जर्वर बनने जाएं, बन जाएं। अपने बड़े भाई की तरह एक्ट करें कि भाई मेरा बड़ा भाई ही है। भाई क्यों वर्ड यूज़ करते हैं? क्योंकि भाई इसीलिए कि भाई बल होता है, हमारी शक्ति होती है। तो वैसे ही अपना बड़ा भाई खुद ही बन जाएं कि भाई क्या एडवाइस देता मैं खुद को, क्या मैं एक्शन लेता, क्या मुझे करना चाहिए। अपने आप को ही बोल दीजिए कि कोई दिक्कत नहीं है, जो भी कठिनाइयाँ परिस्थिति जो भी जैसी है, हम प्रतिकूल को अनुकूल बना लेंगे, सब सही हो जाएगा, सब सही चल रहा है। बस अपने आप को स्टेबल रखें, काम रखें, शांत रखें, अपने डिसीजन सही लीजिए बुरे समय के अंदर, क्योंकि बुरे समय में लिए गए जो डिसीजंस होते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे समय के डिसीजंस भी, वो हमेशा सही नहीं होते हैं। बहुत एक्सट्रीम हैप्पीनेस और एक्सट्रीम डिप्रेशन जो है, उस समय लिए गए डिसीजंस, उस समय किए गए प्रोमिसेस हमेशा आपको फ्यूचर में रिग्रेट ही फील करवाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में एकदम शांत रहें, काम रहें, ठंडे दिमाग से डिसीजंस लें। Okay, thank you so much, see you in next session, take care, bye bye.